ढेर सारी खबरें हैं जो कि आज फोकस में है। News फ्लोज हैं, ऑटोमोबाइल स्पेस पर फोकस है, फैशन एंड रिटेल, साथ ही बैंक्स एंड फाइनेंशियल्स भी। सारी की सारी खबरें लेकर शरद हमारे साथ जुड़ गए हैं। गुड मॉर्निंग शरद, बताएं।
गुड मॉर्निंग मानसी। तो सबसे पहले जो है एक डील की बात कर रहे हैं, यहाँ पे Swaraj Engines फोकस में रहने वाला और M&M जो है लगभग 21 लाख शेयर्स जो हैं, जो ऑलमोस्ट 17% स्टेक होती है Swaraj Engines की, वो खरीदने वाले किर्लोस्कर इंडस्ट्रीज से जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं Swaraj Engines में। अगर डील्स की बात करें तो चौदह सौ रुपये प्रति शेयर का डील है, टोटल एग्रीगेट लगभग 300 करोड़ का रहेगा और एक्विजिशन प्राइस से देखा जाए तो लगभग 17% का डिस्काउंट पे है। और इसके बाद क्या होगा कि M&M जो है उनकी जो स्टेक है वो 35% से बढ़ के ऑलमोस्ट 52% हो जाएगी। इसका मतलब जो है आप कह सकते हैं कि फुल जो है कंट्रोलिंग कंपनी हो जाएगी M&M और एक सब्सिडरी हो जाएगा Swaraj Engines। ये डील की कंप्लीशन थर्टीएथ सितंबर तक रहेगी। Hero MotoCorp भी फोकस में रहेगा। Hero MotoCorp और HPCL के साथ एक कोलैबोरेशन हो रही है जो ईवी इंफ्रा चार्जिंग के लिए हो रही है। अब इसके जो है एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आप मान सकते हैं इस स्पेस पे। आदित्य बिरला फैशन रिटेल में जो है दो इंपॉर्टेंट अलॉटमेंट्स हुए हैं, लगभग एक करोड़ इक्विटी शेयर्स का हुआ है, लगभग 300 करोड़ का, और एक वारंट्स का भी अलॉटमेंट हुआ है जहां पे 1900 करोड़ रेज किया गया है। येस बैंक भी फोकस में रहेगा और दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है। सबसे पहला है कि उनको अपॉइंटमेंट कर दिया है आर गांधी को as a part time chairman. अब आर गांधी जो है एक इम्पॉर्टेंट हस्ती हैं जो एक्स डिप्यूटी आरबीआई गवर्नर रह चुके हैं और इसके अलावा लगभग 40 साल का एक्सपीरियंस बैंकिंग स्पेस में, सेंट्रल बैंकिंग स्पेस में उनका है। इसके अलावा वो लगभग 48,000 करोड़ का स्ट्रेस लोन पोर्टफोलियो जो है वो जेसी फ्लावर्स एसेट रिकंस्ट्रक्शन को जो है ट्रांसफ़र करेंगे। इसके अलावा इंपॉर्टेंट News ये भी है कि central bank of India focus में रहेगा, हाई बीटा स्टॉक है और आरबीआई की जो पीसीए फ्रेमवर्क होती है, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क, उससे निकलने वाली है और ये बैंक ने जो है रिटर्न कमिटमेंट दे दिया है कि वो कंप्लाई करेंगे आपके जो बैंकिंग नॉर्म्स हैं, कैपिटल नॉर्म्स ले लीजिए या नेट एनपीए नॉर्म्स ले लीजिए। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये जो पीसीए जो निकली है वो एफ आई ट्वेंटी टू की अर्निंग्स के बेस पे निकली है, तो of course central bank of India पे बहुत पॉजिटिव रिएक्शन देखने मिल सकता है। स्पाइस जेट में भी खबर आ रही है कि लगभग 80 पायलट्स को जो है वो ऑन लीव रखे हैं पर विदाउट पे अगले तीन महीने के लिए। और स्पाइस जेट ने जो है खुद क्लैरिफिकेशन भी दिया है कि ये एक टेम्प्रेरी मेजर है क्योंकि वो कॉस्ट को रैशनलाइज कर पाए, कॉस्ट को बचा पाए। और ये रीज़न इसलिए आया है क्योंकि जो मैक्स की जो फ्लीट है वो बोइंग फ्लीट को जो है आप कह सकते हैं कि उसमें ग्राउंडिंग देखने गए और उसके कारण जो है एक्सेस पायलट्स हो गए हैं। तो ऑफकोर्स वो कह रहे हैं कि उनका जो नॉर्मल शेड्यूल है उसके लिए जो पायलट्स हैं वो है कंप्लीट, और जिस तरह डीजीसीए का जो रेस्ट्रिक्शंस निकलेगा उस तरह सारे वापस जो है पायलट्स डिप्लॉय कर दिए जाएंगे। बेस्ट एग्रो लाइफ भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे क्वांट म्यूचुअल फंड ने लगभग टू परसेंट स्टेक जो है लगभग पाँच लाख शेयर्स साठ करोड़ का वैल्यू में खरीदारी की है। जाइडस लाइफ साइंस में जो है उनके जो दो प्रोडक्ट्स हैं उनको एक मार्केटिंग ऑथराइजेशन मिला है यूरोप से न्यूलिब्री प्रोडक्ट्स के लिए। एनबीसीसी को लगभग 275 करोड़ का ऑर्डर आया है अगस्त के महीने में। और ब्लूमबर्ग से न्यूज़ आ रही है सन फार्मा फोकस में रहेगा, जहां पे लगभग 485 मिलियन डॉलर्स का जो एंटी ट्रस्ट सेटलमेंट है उसकी जो है एक टाइप से कोर्ट की नॉड या अप्रूवल आ गई है।
ओके, तो चलिए ये सारी की सारी खबरें हैं जो कि इस वक्त फोकस में रहेंगी और इसके अलावा भी एक और खबर।